हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि python प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्यों सीखना चाहिए। आजकल जैसे और भी बहुत सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो काफ़ी पॉपुलर हैं, जैसे Java Script है, गो है, सी है, सी प्लस प्लस है, Java है, python भी है, बहुत पॉपुलर है। तो python ही क्यों सीखना चाहिए? आपको अगर कोई प्रोग्रामिंग एक्सपीरियंस नहीं है और आप स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो आपको ये अक्सर ये क्वेश्चन आएगा दिमाग में कि कौन सा लैंग्वेज से शुरुआत करना चाहिए। तो मैं कहूँगा कि अगर सबसे पहले शुरुआत करना है आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, आपको कोई एक्सपीरियंस नहीं प्रोग्रामिंग में, तो आप या तो python सीखिए या तो Java Script सीखिए। ये दो ही, दोनों में से एक ही आपको चूज़ करना चाहिए, तभी आप, आपको जो एक तरह का रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मतलब कि आप कितना टाइम इन्वेस्ट करते हैं उसके हिसाब से आपको रिटर्न कितना आता है। रिटर्न मतलब जॉब लगना या कुछ अपना प्रोजेक्ट कर लेना या कोई Startup खोल लेना। तो दोनों में python और Java Script ही सबसे पॉपुलर है, उन दोनों में से ही आपको एक सीखना चाहिए और उसका बहुत लार्ज यूज़र बेस है, आपको बहुत एडवांटेज होगा उस कारण से। तो यहाँ पे मैं चूँकि python के बारे में बात कर रहे हैं तो मैं ये बताना चाहूँगा कि python क्यों सीखना चाहिए। ओके, तो सबसे पहले देखेंगे कि python सीखने के advantages क्या क्या हैं। सबसे पहले जैसे मैंने कहा कि आपको अगर कोई प्रोग्रामिंग एक्सपीरियंस नहीं है तो आप python सीखेंगे तो आपको बहुत आसान रहेगा, क्योंकि इसका सिंटैक्स जो है काफ़ी सिंपल है और ज़्यादा बहुत सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जैसा बहुत सारे ट्रिक्स नहीं है इसमें, एकदम सिंपल है। एक चीज़ को करने का लगभग एक ही तरीका होता है, तो आपको आसानी होता है। आपको ये ज़्यादा वेरिएशन जानने की ज़रूरत नहीं कि ऐसे भी कर सकते हैं वैसे भी कर सकते हैं, उतना नहीं है। आपको ज़्यादा सिंटैक्स का परेशानी भी नहीं है, ज़्यादा कीवर्ड वगैरह भी नहीं है, तो तुरंत समझ में आ जाएगा आपको कि क्या स्टार्ट करना तो बहुत ही आसान है। ये सब ऐसा है क्यों? क्योंकि ये python एक हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। हाई लेवल लैंग्वेज का मतलब क्या होता है कि उसमें जो आ, उनका जो सिंटैक्स होता है और जो फंक्शनैलिटीज़ होते हैं वो बहुत ही यूज़र के थॉट प्रोसेस से या मैथमेटिकल मॉडल से काफ़ी करीब होता है। लो लेवल लैंग्वेज जो होते हैं वो मशीन से करीब होते हैं, जैसे कि बिट मैनिपुलेशन कैसे करना है, पॉइंटर कैसे करना है, इधर उधर वो सब होते हैं। हाई लेवल लैंग्वेज में क्या होता है कि यूज़र का जो थॉट प्रोसेस होता है, डिक्लेरेटिव होता है वो कि मुझे करना क्या है, उस हिसाब से प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का डिज़ाइन किया जाता है, तो काफ़ी आसान होता है रीजनिंग करना। अगर आप मैथमेटिक्स के बैकग्राउंड से हैं तो हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में प्रोग्राम करना आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा, खास करके python में, क्योंकि python के जो स्टेटमेंट्स होते हैं वो मैथमेटिकल इक्वेशन जैसे लगते हैं बहुत बार देखने में, काफ़ी आसान हो जाता है। और ये कंपोज भी होता है। कंपोज मतलब एक फंक्शन का आउटपुट दूसरे में डाल दीजिए, दूसरे का आउटपुट तीसरे में डाल दीजिए, तो एक ही लाइन या दो लाइन में आप बहुत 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 कॉम्प्लिकेटेड ऑपरेशन कर सकते हैं, जो कि बाकी लैंग्वेजेस में करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि ये python हाई लेवल लैंग्वेज है।
तीसरा क्या है कि डायनामिकली टाइप्ड है, तो आपको टाइप का टेंशन नहीं है कि इंटीजर है, कैरेक्टर है, क्या लिखूँ यहाँ पे टाइप, एक टाइप दूसरे में कन्वर्ट होगा कि नहीं होगा। हाँ, ये सब चीज़ बहुत ज़रूरी होता है जब आप जैसे सी प्लस प्लस या हैस्केल जो स्टैटिकली टाइप लैंग्वेज है उनमें आप उसको यूज़ करना चाहते हैं। लेकिन python में डायनामिकली टाइप्ड है तो बहुत बार आपका काम चल जाएगा। तो python का डिज़ाइन ही इसलिए हुआ था कि आम आदमी को जल्दी जल्दी कोई प्रोटोटाइपिंग करना हो तो उसका कर सके, इसलिए python का डिज़ाइन हुआ था। ओके, चौथा पॉइंट क्या है कि it is good for hacking. जैसा कि हमने कहा कि आपको कुछ आइडिया है मान लीजिए मन में और आपको तुरंत इम्प्लीमेंट करना है, तो python लेना बहुत ज़रूरी अच्छा है। उसमें इतने सारी लाइब्रेरीज़ हैं, हर डोमेन की लाइब्रेरी है python में। चाहे आप स्ट्रिंग प्रोसेसिंग ले लीजिए, वेब हैकिंग ले लीजिए, स्क्रेपिंग ले लीजिए, इंटरनेट से डेटा को डाउनलोड करना है, स्टॉक मार्केट का प्राइस का प्राइस देखना है, या फिर मशीन लर्निंग देना है, एआई के बहुत सारे लाइब्रेरीज हैं, टेंसर फ्लो का, जितने लाइब्रेरीज हैं आजकल ना उसमें python का तो सभी लोग एपीआई प्रोवाइड करते ही हैं, जितने भी पॉपुलर लाइब्रेरीज हैं। उससे क्या होता है कि क्योंकि उन्हें पता है कि python बहुत पॉपुलर है और जो यंग जनरेशन है उनको हैकिंग करना है तो python के लिए आपको देना ही पड़ेगा, क्योंकि सारे यंग लोग जो हैं अभी उनको उनको कंप्यूटर साइंस का उतना बैकग्राउंड नहीं है और लेकिन वो प्रोग्रामिंग करना चाहते हैं तो python में स्टार्ट करते हैं जल्दी से। अगर आप भी आपको भी प्रोग्रामिंग एक्सपीरियंस नहीं है, यंग हो या ओल्ड हो फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन python सीखना बहुत आसान है। तो आप आपने अगर आप मान लीजिए कि कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से नहीं है, आपने कोई जैसे आर्ट्स लिया है या मैकेनिकल है, सिविल है, कुछ भी है, कंप्यूटर साइंस नहीं पढ़े हैं, फिर भी आप python में प्रोग्रामिंग बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो इवन if आप कभी इंजीनियरिंग नहीं पढ़े हैं या मैथ नहीं पढ़े हैं, आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं, फिर भी आप python लेके प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। एकदम कॉमन सेंस टाइप का होता है, तो बहुत आसानी से आप कर पाएंगे। और इतने लाइब्रेरीज हैं इसमें कि बस आपको डाउनलोड करना है या इंपोर्ट कर लीजिए। ऑलरेडी स्टैंडर्ड लाइब्रेरी इतने ज़्यादा है कि बाकी लैंग्वेज में ऐसा ऐसा नहीं है, तो बहुत आसान हो जाता है। ओके, उसी तरह Startup वगैरह में काम करना बहुत आसान है, आ, क्योंकि python python तुरंत सीख लीजिए और अपना प्रोटोटाइप बनाइए, फिर उसको जाके सेल कर दीजिए आइडिया को। और ये है कि जॉब प्रॉस्पेक्ट बहुत अच्छा है, क्योंकि अब आपने देखा कि सभी लोग प्रो, प्रोवाइड कर रहे हैं python एपीआई। इसका मतलब कि कोई भी काम के लिए python का डिमांड बहुत ज़्यादा रहता है। कोई भी Startup है उसमें python डेवलपर का डिमांड बहुत ज़्यादा होता है। Java Script का भी होता है लेकिन python का भी बहुत होता है। उससे क्या होता है कि अगर आप python सीख लिए हैं, एक मैं बताऊंगा अभी कितना सीखना ठीक रहेगा, आ, तो आपको जॉब में python के लोगों को बहुत ढूंढते हैं। आप python सीख लें तो आपको जॉब भी आसानी से लगने का चांस बहुत ज़्यादा है। और Python one of the fastest growing programming language है, क्योंकि इसका सिंटैक्स इतना आसान है कि लोग जल्दी से पिकअप कर लेते हैं और जल्दी जल्दी इसमें प्रोग्रामिंग कर पाते हैं, तो ये इसलिए काफ़ी अच्छा है। अब ऐसा नहीं है कि python ही दुनिया का सबसे अच्छा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और एकदम जितने मैंने पॉइंट बताए इससे आपको लग रहा हो कि बहुत अच्छा है, अच्छी बात है। लेकिन अगर आप एक मैच्योर डेवलपर हैं और आपने प्रोग्रामिंग बहुत करी है, कुछ कुछ चीज़ें python के डिसएडवांटेज हैं, वो आपको अभी पहले से जानना चाहिए ताकि आपको पता चल जाए कि क्यों आप उस फील्ड में आप पहले कोई चीज़ को अडॉप्ट करना चाह रहे हैं तो उसके पीछे आ, उसका डिसएडवांटेज क्या आपको पहले से पता होगा तो आपको ज़्यादा अच्छा रहेगा। सबसे पहला डिसएडवांटेज क्या है कि ये स्केलेबल नहीं है। स्केलेबल नहीं है मतलब कि अगर एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, जैसे कि हंड्रेड थाउजेंड लाइन ऑफ कोड है इस टाइप का, तो अगर आपने अगर उसको python में लिखा है तो आपको इतना परेशानी होगा कि आप उस प्रोजेक्ट से उसको मेंटेन करने का नाइटमेयर हो जाएगा आपके लिए। क्यों ऐसा होगा? क्योंकि वो डायनामिकली प्रोग्रामिंग टाइप लैंग्वेज है, उसको लिखा किसने होगा, जिनको बहुत सारे लोग जिनको कुछ एक्सपीरियंस नहीं है प्रोग्रामिंग में और पूरा प्रोजेक्ट का थिंकिंग नहीं है, बस ऐसे लिखते गए लिखते गए, क्योंकि डायनामिकल लैंग्वेज है तो वो ऐसे ही काम कर जाता है। बहुत सारे parts of the code break भी हो गए हैं तो चलेगा, ऐसे ही रहता है, तो चलता रहता है। तो जैसे जैसे अगर मान लीजिए आप Startup में काम कर रहे हैं और python में शुरू किए और मान लीजिए फॉर्चुनेटली वो Startup बिग हो गया, बड़ा हो गया और काफ़ी फंडिंग वगैरह मिल गई, तो उस टाइम पे अगर python में ही कंटिन्यू कर रहे हैं तो आपको पक्का परेशानी होगा। आपको इमीडिएटली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को चेंज करना चाहिए जल्दी से जल्दी। अगर आपको लग गया है कि हाँ मेरा Startup हिट हो रहा है तो जल्दी से जो नॉन python languages हैं जो कि काफ़ी स्केलेबल हैं, जैसे कि हैस्केल है, सी प्लस प्लस है, Java है, Java भी थोड़ा स्केलेबल है, या अरलैंग है, तो ये सब लैंग्वेज में अगर आप स्विच कर जाते हैं जल्दी से जल्दी तो आपका प्रोजेक्ट का और आपका Startup का लाइफ टाइम और बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि वो लैंग्वेज इतने स्केलेबल है कि उसमें उसमें एरर करना मुश्किल है, उसमें उसमें टाइप चेकिंग अच्छी होती है तो आपको प्रोग्रामिंग में एरर नहीं होगा, टेस्टिंग में बहुत हेल्प होगा, डीबग करना आसान हो जाएगा। python में डीबग करना बहुत मुश्किल है क्योंकि इसमें क्या कहते हैं, ये तो डायनामिकल लैंग्वेज है, तो बस जहाँ पे python का इंटरप्रेटर रहता है उसको आसपास का उतना ही जानकारी होता है। आप कॉल ट्रेस वगैरह करना है, इसका उतना अच्छा इंटरफेस नहीं है कंपेयर टू स्टैटिक लैंग्वेज जैसे कि सी प्लस प्लस या सी है, उसका डिबगर में आप सब कुछ देख सकते हैं, पूरा जितने हार्डवेयर के रजिस्टर हैं, क्या क्या कहाँ कौन फंक्शन किसको कॉल कर रहा है, हर वेरिएबल का क्या आउटपुट है, सब प्रिंट करके देख सकते हैं। तो बहुत ही बहुत ही एक्सट्रीमली रिच होता है उन उन लोगों का डीबगिंग एक्सपीरियंस। तो जब भी स्केलेबल करना हो तो python में आप नहीं कर सकते हैं। और क्या है, स्लो इन परफॉर्मेंस। अभी बड़ा प्रोजेक्ट हो गया, हंड्रेड थाउजेंड लाइन से ऊपर का कोड हो गया, और मान लीजिए आपका एप्लीकेशन ऐसा है जो टाइम क्रिटिकल है। आमतौर पर ऐसा बहुत कम होता, सारे एप्लीकेशन टाइम क्रिटिकल नहीं होते हैं, लेकिन मान लीजिए आपका एप्लीकेशन है जो कि स्टॉक मार्केट का टिकर है और आपने शुरू में बना दिया हैकिंग के लिए, स्टॉक मार्केट का एनालिसिस कर रहे थे, दैट्स फाइन. अभी लेकिन आप स्केल हो, बड़ा हो गया आपका प्रोजेक्ट, अगर आप आप एक एक मिली सेकेंड में आपको पैसा लूज़ होगा उसमें, तो आप ऐसा लैंग्वेज को यूज़ करना एकदम बेवकूफ़ी होगा। जैसे मैच्योर हो गया तो आपको लैंग्वेज चेंज करना ही पड़ेगा, इमीडिएटली आपको सी सी प्लस उसमें स्विच करना ही पड़ेगा, नहीं तो आप फ्री में पैसा लूज़ कर जाएंगे और एक ऐसा टाइम आएगा, थ्रेशोल्ड आएगा कि उसके बाद आप उससे आगे बढ़ ही नहीं पाएंगे, क्योंकि आप आपका प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का ही लिमिट हो, आप कुछ नहीं कर पाएंगे।
तो ये सब डिसएडवांटेज है। लेकिन ये सब डिसएडवांटेज आप देख रहे हैं, ये सभी तभी आता है डिसएडवांटेज जब प्रोजेक्ट बहुत बड़ा हो जाता है। तो जब बड़ा होगा वो उस समय सोचने की चाहिए, क्योंकि अगर आप पहले से ही सोचेंगे कि मेरा प्रोजेक्ट बड़ा होने वाला है और मैं सी प्लस प्लस में करना चाहूँगा, तो आप लैंग्वेज में ही फंस के रह जाएंगे और आप कुछ कर नहीं पाएंगे। और बहुत लोगों ने ऐसी गलती करी है, बहुत सारे कंपनियाँ फेल हो जाते हैं क्योंकि उन्होंने ऐसा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चूज़ कर लिया जिनके उन्हें डेवलपर ही नहीं मिले, या दो दो चार लोग कर पा रहे थे और कोई कर नहीं पाया, फिर इंटरेस्ट लूज़ हो जाता है और कुछ नहीं हो पाता है। तो बेस्ट स्ट्रैटेजी क्या है कि आप python या Java Script में शुरू कीजिए, ताकि आपका एक प्रोटोटाइप बन जाए, एक मॉडल बन जाए जिसको आप सेल कर सकें। सेल मतलब कि फंडिंग ले सकें और लोगों को हायर कर सकें। फिर जब एक मीडियम स्केल का प्रोजेक्ट हो जाता है, जैसे कि मान लीजिए more than fifty thousand line of code type का हो गया है, इसका मतलब क्या है कि आपका प्रोजेक्ट मीडियम लेवल पे चला गया है, तभी भी आप python में कुछ दिन तक काम कर सकते हैं। और फिर जब हंड्रेड थाउजेंड लाइन से ऊपर का कोड हो गया या two three hundred thousand line का कोड हो गया, तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपका प्रोजेक्ट काफ़ी सक्सेसफुल हो गया है, अब आपको काफ़ी फंडिंग है। तो देखिए कि आपको अगर ठीक ठाक फंडिंग है तो आप इमीडिएटली एक्सपर्ट लोग को हायर कीजिए, और उस समय हायर करना रीजनेबल रीजनेबल है क्योंकि आपके पास पैसे भी हैं। आप जो एक्सपीरियंस डेवलपर होते हैं उनका चार्ज भी बहुत ज़्यादा होता है, तो आप उस समय उनको हायर कीजिए और फिर वो लोग पूरा कोड कर देंगे आपका, python से सी प्लस प्लस में पूरा ट्रांसलेट कर देंगे चुटकी में, मतलब उनके लिए चुटकी का काम है। तो आपका आप हर समय सक्सेसफुल रहेंगे, बजाय तक कि शुरू में सी प्लस प्लस लेके और फंस जाएँ, वो एक बहुत ही बुरा स्ट्रेटजी होगा। ओके, तो फिर बात यह आती है कि आप अगर आप python सीखना चाह रहे हो शुरू में, या आप python थोड़ा मोड़ा जानते हैं, तो कितना python जान लेंगे कि काफ़ी है, ठीक ठाक है। कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो होता है उसका गोल क्या होता है कि आप अपना आइडियाज़ को प्रोग्राम में लिख सकें, यही उनका गोल है। ओके, तो देखिए पूरा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जानने की ज़रूरत नहीं है। python काफ़ी छोटा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है बाकी के कंपैरिजन में, लेकिन फिर भी पूरा python जानने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पूरा python जानना शुरू करेंगे तो आपको एक साल दो साल लग सकता है, और उसके सिमेंटिक्स को समझना शुरू करेंगे तो आपको पता नहीं तीन चार साल लग जाएगा। क्योंकि कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ले लीजिए, दुनिया का एकदम छोटा से छोटा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में भी बहुत टाइम लग जाएगा। तो आप, मैंने तो पहले बोला था कि python बिगिनर फ्रेंडली है, फिर अभी मैं बोल रहा हूँ कि पूरा python सीखने में तीन चार साल लग सकता है। तो दोनों बात सही है। बिगिनर फ्रेंडली का ये मतलब नहीं है कि पूरा लैंग्वेज आपको जानना है। बिगिनर फ्रेंडली का मतलब है कि इतना जान जाएं कि आप कोई भी एक मीडियम साइज़ का प्रोजेक्ट के लिए आप एकदम इक्विप्ड हो जाएं। और इसके बाद अगर कुछ फीचर आपको चाहिए होगा तो आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं, या आपके इससे कोई एक्सपीरियंस बंदा है तो उसे ढूंढ सकते हैं। यूट्यूब में हज़ारों वीडियो पड़े हुए हैं, आप गूगल करिए और उसको पढ़ लीजिए, जैसे जैसे ऑन डिमांड बेसिस पे बेसिकली, जैसा जैसा डिमांड आएगा ज़रूरत के हिसाब से आप सीखते जाइए, वो ठीक है। लेकिन एक मिनिमम सेट ऑफ जानना जानने से क्या होता है कि आपके पास उतने टूल्स होते हैं ताकि आप कोई भी एक अच्छा तरह का एक प्रोडक्ट बना सकें।
तो यहाँ मैंने लिखा है कि बहुत ही मिनिमल है, इतना पूरा सीखने में आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक महीना लगेगा। एक महीना में मैं बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ। अगर आप डेली दो तीन घंटा भी सीखते हैं तो एक महीने में आराम से इतना चीज़ सीख जाएंगे, इतना कम है ये, इसलिए बोल रहा हूँ। तो python एक महीना में आप इतना सीख सकते हैं कि आप कोई भी प्रोजेक्ट को कर सकते हैं। सबसे पहला क्या है, लिस्ट प्रोसेसिंग। ये python का बहुत ही पावरफुल फीचर है। यहाँ पे मैं किसी चीज़ को एक्सप्लेन नहीं करूँगा, सिर्फ बता रहा हूँ कि क्या क्या यहाँ पे ज़रूरत है। आप वीडियोस देख सकते हैं, इस पर सारे पे मैंने वीडियोस बनाए हैं। आप और भी आपको कोई अच्छा वीडियो या बुक में पढ़ सकते हैं। तो लिस्ट प्रोसेसिंग हुआ। दूसरा क्या है, रेगुलर एक्सप्रेशन। हैकिंग के लिए रेगुलर एक्सप्रेशन नहीं जानते तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे। बिना रेगुलर एक्सप्रेशन के आप स्टार्ट भी नहीं कर सकते हैकिंग। तो रेगुलर एक्सप्रेशन जाना ज़रूरी है। थर्ड क्या है, फंक्शनल प्रोग्रामिंग। फंक्शनल मतलब एक फंक्शन का आउटपुट को दूसरे में कैसे डालना, दूसरे को तीसरे में कैसे डालना। तो ये ये आप सीख नहीं सकते हैं, ये एक्चुअली क्या है, ये प्रैक्टिस से आता है कि आप जैसे एक स्ट्रिंग लिए उसको स्प्लिट कर दिए, स्प्लिट जो किए तो एक एक लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग बन गया। वो लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग को किसी और में पास कर देते हैं, आप फिर को ज्वाइन कर सकते हैं। तो एक तरह से क्या हो, एक आउटपुट दूसरे में फीड हो जाता है, इसको कॉम्पोजिशन भी कहा जाता है। तो ये जो है, ये एक्चुअली मुझे शायद लिखना नहीं चाहिए था, लेकिन ये एक जो इंट्यूशन होता है आपको, जैसे मान लीजिए दस पंद्रह प्रोग्राम आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको अपने आप आइडिया आने लगेगा, इसलिए मैंने लिख दिया यहाँ पे। चौथा क्या है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। python दोनों सपोर्ट करता है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड भी और फंक्शनल भी। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का मतलब क्या हुआ, बेसिकली आप क्लासेस में अपना डेटा एब्स्ट्रैक्शन करते हैं, मेंबर वेरिएबल बनाते हैं, मेंबर फंक्शन बनाते हैं, और एक कंपोनेंट दूसरे से कैसे इंटरेक्ट करता है उसके लिए आप एपीआईज बनाते हैं। ओके, तो ये हो गया ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। लास्ट क्या है कि python में बहुत सारे फंक्शन बिल्ट इन फंक्शन है। बिल्ट इन का मतलब क्या होता है कि वो फंक्शन को आपको यूज़ करने के लिए आपको कोई मॉड्यूल को इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा, वो python का जो कंपाइलर या इंटरप्रेटर है उसको पहले से पता है। तो समझिए एक तरह के रेडीमेड फंक्शन जो python को पहले से पता है। तो बिल्ट इन फंक्शन बहुत ज़्यादा है, सत्तर के आसपास है। तो उतना सत्तर याद रखने की क्या ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा है। कुछ कुछ बहुत आर्केन है जिसका कि रेयरली ज़रूरत पड़ता है। कुछ कुछ ऐसे हैं कि जिनका नहीं भी जानेंगे तो चलेगा, आप फॉर लूप से कर सकते हैं इस टाइप से। लेकिन कुछ कुछ जो है, जो मैंने यहाँ लिखा है, मैंने चुन चुन के लिखा है, ये आपको एकदम आम तौर पे यूज़ होगा और इसको आप एक तरह से रट ही लें तो ज़्यादा अच्छा है। इसमें से मोस्टली क्या है, जो स्टैंडर्ड डेटा स्ट्रक्चर है और कुछ कुछ स्टैंडर्ड फंक्शन है, बहुत यूज़फुल है। पहला क्या है, डिक्शनरी, फिर filter, input, length, list, map, max, min, next, open, open होता है फाइल के लिए, प्रिंट, फिर सेट, फिर सॉर्टेड, स्ट्रिंग, सम और जिप। ये फंक्शन आप एक तरह से याद कर लीजिए कितना है, five, four, nine, ten, sixteen function है। सिक्सटीन फंक्शन आप एक घंटे में याद कर सकते हैं और इसका सबका एक एक स्टैंडर्ड यूज़ देख लीजिए और बार बार रिवाइज़ कीजिए इसको, हर कोई को यूज़ करके एक प्रोग्राम लिखिए, आपको आइडिया हो जाएगा।
उसके बाद इतने अगर आप जान जाते हैं, आप कोई भी एक आपके मन में अगर आइडिया है कि मुझे एक, एक कंपोनेंट बनाना है, या जैसे मान लीजिए कि एक ट्रेडिंग टर्मिनल बनाना है या फिर मशीन लर्निंग का कुछ हैकिंग करना है, ऐसा कुछ भी, या अपना ही कुछ प्रोजेक्ट करना है, तो इतना अगर आप जानते हैं तो आपको एकदम आप शुरू कर सकते हैं, आज ही प्रोग्रामिंग शुरू कर सकते हैं, आज ही अपने प्रोजेक्ट पे काम कर सकते हैं। तो बेसिकली इसलिए मैंने यहाँ लिख दिया क्योंकि बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि इतना सीख लिए हैं अभी और सीखें क्या या काम शुरू कर दें, बहुत डाउट में रहते हैं। तो इसलिए एक तरह से मैंने लिख दिया है, ये आपके एक गाइडेंस के लिए है, ये कोई एब्सोल्यूट लिस्ट नहीं है कि इतना जान लेंगे तो पक्का ही दुनिया का सारा चीज़ कर पाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन आप ये जानने से आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा, बहुत हाई लेवल कॉन्फिडेंस, और आप कोई प्रोजेक्ट को कर पाएंगे। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।